हेलो साथियों, नमस्कार, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। हाई स्कूल एग्ज़ाम मई जून दो हज़ार चौबीस। आज आप लोगों का रुक जाना नहीं का पेपर था इंग्लिश का। इंग्लिश विषय में जो जो हमने I am P question set के माध्यम से पढ़े थे, पूरा का पूरा क्वेश्चन पेपर में सभी क्वेश्चन छप चुके हैं। तो पूरा क्वेश्चन पेपर आज का जो अभी अभी आपका हुआ है उसको हम यहाँ पर मैच करेंगे। कौन से प्रश्न का उत्तर आपने क्या लिखा है, आइए मैच करते हैं। लास्ट में आप सभी को बताना है कि जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन है उनमें से आपके कितने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन सही हुए हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं। उससे पहले सभी दोस्त जो जो एग्जाम देकर आ चुके हैं, एक बार अपने सभी दोस्तों को शेयर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि चौबीस तारीख को आपका जो विज्ञान का पेपर है उसमें भी आपकी बेहतरीन तैयारी करवाई जा सके। चलिए, तो ये पहला पैसेज था, इसको आपको ध्यानपूर्वक रीड करना था। उसके बाद नीचे दिए गए प्रश्नों के उत्तर आपको देना था। तो पहले वाले क्वेश्चन में जो आपका राइट आंसर होगा उसमें होगा बी ऑप्शन, और दूसरे वाले में भी बी आपका सही होगा, तीसरे वाले में आपका ए ऑप्शन राइट होगा। उसके बाद हम आगे बढ़ें तो चौथे वाले में आपका टू सेव डव आपका राइट आंसर होगा, पांचवें वाले में आपका डव राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर आया दूसरा, इसमें भी एक पैसेज था, इसमें भी आपको ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन लगाने थे। तो इसके जो राइट आंसर होंगे, पहले वाले में आपका ब्लिंड होगा, दूसरे वाले में आपका ऑप्शन नंबर बी होगा, तीसरे वाले में आपका जो राइट आंसर होगा वो होगा present from her birth, C option आपका करेक्ट हो जाएगा। चलिए फ्रेंड्स आगे बढ़ते हैं। जो जो दोस्त एग्जाम देकर आते जा रहे हैं, क्योंकि आपका सेंटर दूर दूर लगा है, सभी लेट अपने घर पहुँचेंगे, तो उनको एक बार शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, उनको बता दीजिएगा कि यहाँ से सही आंसर मिला लो और क्या इस बार आप पास हो रहे हैं, ये आपको बताना है। देखिए चौथे वाले में आपका बी ऑप्शन सही होगा और पांचवें वाले प्रश्न में आपका डी ऑप्शन करेक्ट होगा। जिसके बाद में हम आ जाते हैं सेक्शन बी में। देखिए मैंने आप लोगों को बताया था वंडर ऑफ साइंस का आपको निबंध याद करके जाना था, मैंने पहले ही बोल दिया था। तो यहाँ पर आपका देखिए वंडर ऑफ साइंस का निबंध इसमें आपको लिख कर आना था, जो नाम से आया था साइंस इन डेली लाइफ नाम से यहाँ पर आया हुआ है, ठीक है। और गेम्स का मैंने आपसे बोला था, गेम्स वाला भी यहाँ पर आ चुका है। दोनों में से आपको एक करना था। ये जो क्वेश्चन था आपका पाँच नंबर का था। उसके बाद में एक यहाँ पर एक पिक्चर है, इसको पिक्चर को देखकर आपको पाँच से छः लाइन तैयार करनी थी। अब पाँच से छः लाइन आप कहाँ से तैयार करते, देखिए यहीं लिखी है। जो ये एक वृक्ष बना है इसके पेड़ में ये लाइनें लिखी है, इनको आपको लिखना था। तो आपका यहाँ से फ्री के नंबर थे, यूँ मान के चलिएगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर में आपको नोट्स और समरी बनानी थी। तो देखिए इसका जो टाइटल हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स आपका टाइटल हो जाएगा। यहाँ पर देख सकते हैं ये लिखा है, ये टाइटल हो जाएगा। और नोट्स में आप ये पॉइंट आप लिख सकते हैं और दो पॉइंट मैंने आपको यहाँ पर, तीन पॉइंट यहाँ पर अंडरलाइन करें हैं, इनको आप अगर बनाकर आए हैं तो यहाँ से भी आपको बिल्कुल फ्री नंबर मिलने वाले हैं, चार नंबर। उसके बाद हम बात करते हैं प्रश्न नंबर छः में, तो यहाँ पर आपको टी सी की एप्लीकेशन लिखनी थी, school leaving certificate. School leaving certificate मतलब स्थानांतरण प्रमाण पत्र के लिए आपको प्रार्थना पत्र यहाँ पर लिखना था। यहाँ से अगर आप लिख कर आए हैं तो चार नंबर यहाँ से आपके पक्के हो गए हैं। उसके बाद में सेक्शन सी मिला लीजिए सभी स्टूडेंट्स। लास्ट में आपको कमेंट करके भी बताना है कि आपके कितना ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन सही हो रहे हैं। देखिए क्वेश्चन नंबर पहला, इसमें आपका रेनिंग आपका राइट आंसर होगा, दूसरे वाले में ए आपका सही आंसर होगा, और तीसरा वाला प्रश्न हम देखें तो इसमें कुड होगा, चौथे वाले में टू होगा और पांचवें वाले में मच होगा। आगे हम बढ़ जाएं अगले प्रश्न की ओर, तो छठे में आपका स्टेलिंग होगा और यहाँ पर डुअर्स डायरेक्ट देख लीजिए, सभी अपने डुअर्स डायरेक्ट मिलाएंगे। आपने पाँच करने हैं, ठीक है, यहाँ पर छः दे रखे हैं, सात दे रखे हैं, आपको पाँच करने थे, लेकिन सभी के आंसर बता देते हैं आपने कौन सा करा है। पहला वाला हो जाएगा she does not always speak the truth, और इसको नंबर एक, ये दो, ये तीन, ये चार, ये पाँच, इस प्रकार से आपको जमाना था। और I am go going going to school, तो इसका होगा I went to school. और जो चौथा वाला है इसका होगा who is my best friend, और इसमें आपको यहाँ बीच में विकास आपको लिखना है, इसके बीच में आपको विकास लगाना था बस, और कुछ भी नहीं करना था। उसके बाद हम आगे बढ़ जाते हैं क्वेश्चन नंबर छठा, तो यहाँ पर लिखा है राधा सिंग ए सॉन्ग, तो यहाँ पर आपको करना था Radha was singing a song. इस प्रकार से आपका change into past continuous tense में चेंज हो जाएगा। जिसके बाद में यहाँ पर सातवां वाला आपका है, इस प्रकार से आप इसको भी लिख सकते हैं यहाँ पर कि he may be out of station, आप इसको लिख सकते हैं, ठीक है। इस प्रकार से आपका ये हो जाएगा सेक्शन सी। आ जाते हैं सेक्शन डी की ओर, तो यहाँ पर आपकी जो किताब थी, ठीक है, उस किताब से ये क्वेश्चन है, इसमें से दो करने हैं, तीन दे रखे हैं, दो करने थे, जो भी आपको अच्छे से याद था वो करना था। आगे बढ़ जाते हैं, ये तो आपने कर दिए होंगे, कुछ तो आपको इसमें लिख कर आना चाहिए था, छोड़ना नहीं था। चलिए आगे बढ़ते हैं। ये सभी क्वेश्चन थे आपकी किताब वाले क्वेश्चन हैं। अब ये आंसर तो मैं बता नहीं सकता आप लोगों को। आगे हम बढ़ जाते हैं, तो यहाँ पर एक आप लोगों को यहाँ पर आपकी किताब वाले क्वेश्चन मिलेंगे। तो यहाँ पर Lencho write a letter to, तो लेंचो ने लेटर किसको लिखा था, तो ये किसको लिखा था, गॉड, भगवान को लिखा था। तो यहाँ पर आपका गॉड राइट आंसर हो जाएगा। दूसरे वाले में आपका ये वो अपनी बातें सारी किस में लिखता था, तो डायरी आपका राइट आंसर इसमें रहेगा। और तीसरे वाले में डी ऑप्शन आप सही लगाएंगे।
जिसके बाद में चौथे वाले में आपका सी ऑप्शन राइट हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्वेश्चन नंबर पंद्रह में क्या है, एक्सट्रैक्ट है। इस एक्सट्रैक्ट में क्या करना था, ये पोयम है, इस पोयम को आपको पढ़ना है और पढ़कर नीचे दिए गए ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन का आंसर देना है। तो यहाँ पर देखिए फ्रेंड्स, पहला वाला जो क्वेश्चन है इसका जो ऑप्शन आप सी लगाएंगे, हिल्स एंड फॉरेस्ट। जिसके बाद में दूसरा वाला जो होगा ए डिस्ट्रिक्ट, कुर्ग क्या है, एक जिला है, यहाँ पर लगाएंगे आप। और यहाँ पर आपका तीसरे वाले में क्या आएगा, डियर, हिरन के बारे में दिस ये पैसेज। उसके बाद में पंद्रहवा का बी वाला देख लेते हैं, ये भी एक एक्सट्रैक्ट है, इसके राइट आंसर आप देखेंगे यहाँ पर पहले वाले में आपका सी ऑप्शन हो जाएगा, दूसरे वाले में दूसरे वाले में आपका जो करेक्ट आंसर होगा ये एक एडजेक्टिव है, यहाँ पर देख सकते हैं आप प्लम्प लिखा था, तो यहाँ पर बी ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। जिसके बाद में सी ऑप्शन, सॉरी प्रश्न नंबर सी, इसमें आपका राइट आंसर होगा सी ऑप्शन, तीसरे का सी होगा। जिसके बाद में आप क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे तो ये सभी जो क्वेश्चन हैं आपकी किताब के हैं, ठीक है। तो ये तो आपने सोल्व कर दिए होंगे, ये पूरा क्वेश्चन पेपर आपका हो गया है। अब जो ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन थे, जो भी ग्रामर से संबंधित क्वेश्चन थे, उनमें आपके कितने ऑब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चन सही हो रहे हैं सभी कमेंट बॉक्स में बता दें। और सभी स्टूडेंट्स विज्ञान का पेपर आपका जो रहेगा चौबीस चौबीस मई को रहेगा, तो आप सभी उसकी तैयारी में लग जाइए। हमने आप लोगों के लिए I am P videos डाल दिए हैं, उनके माध्यम से आपकी तैयारी बेटर हो जाएगी, ताकि जब पेपर देने जाओगे तो आपका पेपर बहुत ही शानदार जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, वीडियो अच्छा लगा तो लाइक ज़रूर करिएगा, अपने फ्रेंड्स के साथ जो जो पेपर देकर आ रहे हैं उनको शेयर कर दीजिएगा, ताकि वो भी अपने सही आंसर मिला ले। धन्यवाद। Thanks for watching, God bless you all.